Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने इस चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं LT Commission 2021 के बारे में, ठीक है ना। तो जो ये वीडियो है ये सिर्फ LT Commission तक ही सीमित नहीं है दोस्तों, ये आपके Pgt hindi, इसके पश्चात जो N T A NET SET J R F इत्यादि के लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। इसलिए आप इन विषयों की तैयारी कर रहे हो तो आपको ये भी लाभदायक होंगे, ठीक है ना। तो स्पेशली अगर बात करें LT Commission की, इसके लिए तो ये वरदान साबित होंगी। तो यहाँ पर पहले मैं उन प्रश्नों को लाया हूँ जो पिछली बार आपसे परीक्षा में पूछे गए थे। ये होंगे मिक्स प्रश्न, ठीक है ना, पाश्चात्य काव्यशास्त्र के भी होंगे और भारतीय काव्यशास्त्र के भी होंगे। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, जैसा कि आपको पता है कल 28 तारीख को आपका एग्ज़ाम है, ठीक है। तो कल आपने पेपर देना है बिल्कुल शांति से, किसी भी तरह की कोई भी डाउट अपने मन में नहीं रखने हैं। पेपर देने से पहले बिल्कुल फ्री माइंड रखना है और मन में किसी तरह की चिंतन या मनन नहीं करना है। जो फोकस करना है अब एग्ज़ाम हॉल में जाकर एग्ज़ाम पर करना है। शांति से पेपर दीजिएगा। मुझे पूर्ण आशा है कि आप सभी का पेपर अच्छा होगा। आप अपना बेस्ट देकर आना, ठीक है ना। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप अवश्य मेरे साथ डिस्कस करिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो 2018 में कुछ प्रश्न पूछे हुए थे पाश्चात्य काव्यशास्त्र के, इसमें जो पहला प्रश्न पूछा गया था, सौंदर्य शास्त्र का जनक पश्चिम में किसे माना जाता है? तो जो पश्चिम में सौंदर्य शास्त्र का जनक माना जाता है तो ये माना जाएगा बोमगार्टन को। यहाँ पर जो विकल्प ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मलार्मे, बादलेयर, मेटरलिंक, डब्ल्यू पी ईट्स का संबंध किस साहित्यिक से रहा है? तो ये रहा है इन तीनों का प्रतीकवाद से। याद रखिएगा, मलार्मे है, बादलेयर है, मेटरलिंक है और डब्ल्यू पी ईट्स, इन सभी का संबंध रहा है प्रतीकवाद से। सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये रिपीट हो सकते हैं, पूर्ण संभावना है इनकी। आगे है, ओडिसी, इलियट आदि महाकाव्य किसने लिखे हैं? तो दोनों ही महाकाव्य है होमर के। आगे है, सिसरो के ग्रंथ का नाम बताइए। तो ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र से संबंध रखने वाले विद्वान है। सिसरो के ग्रंथ का नाम है डी ओरेटरी। आगे है, कविता में टेक्सचर और स्ट्रक्चर की बात किसने की थी? तो ये की गई थी रैनसम के द्वारा। प्रश्न बन सकता है कि जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र में कविता में टेक्सचर का सबसे पहले उल्लेख किसने किया था? तो रैनसम ने किया था। स्ट्रक्चर का पूछा जाए तो स्ट्रक्चर का भी रैनसम ने ही किया था। हाँ दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप करना या टेलीग्राम कर देना, आपको ये पीडीएफ मैं प्रदान कर दूंगा। आगे है, ये 2019 में पूछे हुए प्रश्न थे, एलन टेट काव्य का अस्तित्व किस पर निर्भर मानते हैं? तो ये मानते हैं टेंशन या तनाव पर। एक तरह से इन्हें तनाव का प्रवर्तक भी माना जाता है, तनाववाद का। अगला प्रश्न है, पिंडार ने किस विधा में साहित्य रचना की थी? तो जो पिंडार थे इन्होंने गीत विधा में साहित्य रचना की थी।
अगला प्रश्न है, प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स किसकी रचना है? तो ये है वर्ड्सवर्थ की। तो वर्ड्सवर्थ के ऊपर मैं एक वीडियो भी लाया था जिसमें मैंने आपको वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज आदि के ऊपर महत्वपूर्ण प्रश्न बनाकर वीडियो प्रदान की थी। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसे देख सकते हो आप, महत्वपूर्ण साबित होगी आपके लिए ये प्रश्न। कई बार आपसे ये सीधा सीधा बन सकता है कि जो कल्पना सिद्धांत का प्रवर्तन किसने किया था, तो ये किया था कॉलरिज ने। जो कॉलरिज थे ये वर्ड्सवर्थ के मित्र थे। अगला प्रश्न है, अरस्तु के अनुसार त्रासदी में कवि किसका अनुकरण करता है? तो अरस्तु के अनुसार त्रासदी में कवि करता है अनुकरण कार्यरत मनुष्य का। ठीक है, आगे है कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स जिन्हें मैं आपके समक्ष लाया हूँ। इनकी पूरी पूरी संभावना है कि ये पेपर में आएंगे ही आएंगे। ठीक है, तो वीडियो को शांत होकर देखिएगा। तो जो भामा है इनकी प्रसिद्ध पंक्ति है शब्दार्थों सहितो काव्यम। तो ये प्रश्न बन सकता है कि जो शब्दार्थों सहितो काव्यम किसकी पंक्ति है, तो ये हो जाएगी भामा की। सही विकल्प यहाँ पर भामा माना जाएगा। आगे है वाक्यम रसात्मकम काव्यम किसकी पंक्ति है? वाक्यम रसात्मकम काव्यम ये हो जाएगी आचार्य विश्वनाथ की पंक्ति। इसका जो अर्थ निकलता है इस पंक्ति का, तो ये निकलता है रसयुक्त वाक्य काव्य है। इंपॉर्टेंट है ये वाला दोस्तों, याद रखिएगा। आगे है रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, ये पंक्ति किसकी होगी? तो ये हो जाएगी पंडित राज जगन्नाथ की पंक्ति। इसका अर्थ निकलता है रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाला शब्द काव्य है। क्या है? रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाला शब्द क्या है? काव्य होगा ये। तो ये जो ये पंक्ति है इसका अर्थ ये निकलता है। आगे है दंडी की पंक्ति काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकार प्रक्ष्यते, तो ये पंक्ति किसकी होगी? तो ये पंक्ति हो जाएगी दंडी की। आगे है काव्य को शोभा प्रदान करने वाले धर्म अलंकार कहे जाते हैं, ये पंक्ति होगी दंडी की। आगे है यहाँ पर रीतिरात्मा काव्यस्य, ये पंक्ति किसकी होगी? तो ये पंक्ति हो जाएगी बामन की। तो कई बार ये प्रश्न सीधा सीधा बनेगा कि जो रीति को काव्य की आत्मा किसने माना था, तो ये माना था बामन के द्वारा, या फिर रीति संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया था, तो ये बामन ने ही किया था। आगे है काव्य सी आत्मा ध्वनि, का ध्वनि को काव्य की आत्मा किसने माना है, तो ये माना था आनंद वर्धन जी के द्वारा। ये ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं, इसका भी आपने ध्यान रखना है। आगे है वक्रोक्ति काव्य जीवितम, क्या है? वक्रोक्ति काव्य जीवितम, ये पंक्ति किसकी होगी? कुंतक जी की पंक्ति हो जाएगी। क्या अर्थ निकलता है? काव्य का जीवन वक्रोक्ति है। क्या? काव्य का जीवन वक्रोक्ति है, या वक्रोक्ति संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया था? कुंतक के द्वारा किया गया था।
आगे है हिंदी विद्वानों का साहित्य की परिभाषा किस प्रकार से दी गई है, तो ये देख लेते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न या पंक्ति है ये वाली रामचंद्र शुक्ल की। रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कविता जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है। तो दोस्तों ये तो है महत्वपूर्ण पंक्ति, कितनी बार बोलूँ, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पंक्ति है, याद रखिएगा। ये आपसे नेट में भी पूछी जा सकती है, सेट में भी, Pgt hindi में भी। कविता जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है, किसका कथन होगा? रामचंद्र शुक्ल का। आगे है अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है, तो ये पंक्ति किसकी होगी? महावीर प्रसाद द्विवेदी की, तो ये भी महत्वपूर्ण है। काव्य आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति है, क्या है? काव्य आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति है, ये कथन किसका होगा? तो ये कथन हो जाएगा जयशंकर प्रसाद का। ये प्रश्न सीधा सीधा आपसे परीक्षा में पूछा जाता है कि ये पंक्ति किसने कही है। इसके पश्चात है कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, किसका कथन है ये? तो ये पंत जी का कथन हो जाएगा। इसके पश्चात अंग्रेजी विद्वानों की परिभाषा है, इसे देख लेते हैं। Poetry is the best words in their best order, अर्थात सर्वोत्तम शब्द अपने सर्वोत्तम क्रम में कविता है। तो जो परीक्षा में अंग्रेजी में तो नहीं पूछा जाता है, पर हिंदी में पूछा जाता है। जो पीछे भी टेट हुआ था, जेबीटी टेट, हाँ, तो वहाँ पर ये पंक्ति पूछी गई थी कि ये पंक्ति किसकी है, सर्वोत्तम शब्द अपने सर्वोत्तम क्रम में कविता होती है, तो ये कथन कॉलरिज का हो जाएगा। फिर है poetry is the spontaneous overflow of powerful feelings, क्या है? Poetry is the spontaneous overflow of powerful feelings, तो ये पंक्ति किसकी होगी? इसमें हिंदी में बोल देता हूँ, कविता प्रबल अनुभूतियों का सहज उद्रेक है, तो ये जो पंक्ति हो जाएगी वर्ड्सवर्थ की हो जाएगी ये वाली पंक्ति। आगे है poetry is the bottom a criticism of life, या कविता मूल रूप में जीवन की आलोचना है, ये कथन किसका हो जाएगा? मैथ्यू अर्नाल्ड का। आगे है साहित्य के मुख्य चार तत्व निर्धारित किए गए हैं। आपसे प्रश्न बन सकता है कि जो साहित्य के मुख्य कितने तत्व निर्धारित किए हैं, तो ये किए गए हैं चार। साहित्य के मुख्यतः चार तत्व निर्धारित किए गए हैं और वो कौन-कौन से हैं? भाव, कल्पना, बुद्धि और शैली। कौन-कौन से हैं? भाव, कल्पना, बुद्धि और शैली, ये चार तत्व होंगे। इसके पश्चात है साहित्य के भेद। यहाँ से प्रश्न कई बार पूछा जाता है कि जो साहित्य के कितने भेद हैं दोस्तों? साहित्य के होंगे दो भेद, एक होगा पद्य और दूसरा होगा गद्य। कौन-कौन से? पद्य और गद्य, दो भेद होंगे ये। इसके पश्चात है जो कई बार ये भी पूछा जाता है कि पद्य में कौन-कौन सी विधाएं आती हैं, तो पद्य में आते हैं महाकाव्य, खंडकाव्य, गीत काव्य, कविता या पद।
क्या क्या आएंगे? महाकाव्य आएंगे पद्य में, खंडकाव्य आएंगे, गीत आएंगे, कविता आएगी या पद आएंगे, ठीक है ना, ये पद्य में आएंगे। फिर गद्य में पूछा जाता है कि गद्य में कौन कौन सी विधा आते हैं, तो ये होते हैं उपन्यास, कहानी, नाटक, निबंध, आलोचना, जीवनी, संस्मरण, साक्षात्कार या रिपोर्ताज आदि। एक बार इसका आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा पूरे का, जब भी टाइम लगे तो इसको एक बार ध्यान से देख लेना, यहाँ से भी प्रश्न बनता है। आगे है कुछ संस्कृत के आचार्य जिनसे आपसे प्रश्न बन सकता है, तो चलिए देख लेते हैं इन्हें। तो जो भरत मुनि थे, इनका समय आपसे पूछा जाता है कि इनका समय कब का है, तो यह है दूसरी शती का समय इनका माना जाता है और इनका जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है वो है नाट्यशास्त्र। नाट्यशास्त्र भरत मुनि का है। फिर होंगे भामह, इनका समय है छठी शताब्दी और इनका प्रमुख ग्रंथ है काव्यालंकार। फिर होंगे दंडी, इनका समय है सातवीं शती और इनका ग्रंथ होगा काव्य आदर्श। फिर है उद्भट, इनका समय है आठवीं शती और इनका जो ग्रंथ है काव्यालंकार सार संग्रह, ये इनका ग्रंथ हो जाएगा। फिर है बामन, इनका समय है आठवीं शती और इनका जो प्रमुख ग्रंथ है काव्यालंकार सूत्र, ये इनका प्रमुख ग्रंथ हो जाएगा। फिर हम होंगे रुद्रट, इनका समय है नौवीं शती और इनका प्रमुख ग्रंथ है काव्य अलंकार। यहाँ पर जो भामह और रुद्रट है इनके ग्रंथों का नाम एक ही है, काव्य अलंकार। आगे हैं आनंदवर्धन, इनका जो समय होगा नौवीं शती होगा और इनका जो प्रमुख ग्रंथ होगा ध्वन्यालोक होगा। ये आप इस तरह से आइडिया लगा सकते हैं कि आनंदवर्धन ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक थे और इनका ग्रंथ का शुरुआत भी ध्वनि से होता है। फिर है राजशेखर, इनका समय है दसवीं शती और इनके ग्रंथ का नाम है काव्य मीमांसा। फिर होंगे भट्टतौत, इनका समय है दस, दसवीं शती और इनके जो काव्य का नाम है काव्य कौतुम्ब। महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। तो दोस्तों जितनी भी यहाँ पर रचनाएं, समय या रचनाकार का नाम बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ से प्रश्न अवश्य रिपीट होगा। अगला प्रश्न है अभिनव गुप्त, तो इनका समय है दसवीं शती और इनका ग्रंथ है तंत्रालोक। जो अभिनव गुप्त थे ये ध्वनि संप्रदाय से संबंधित आचार्य माने जाते हैं। फिर है कुंतक, इनका समय है दसवीं शती और इनके ग्रंथ का नाम है वक्रोक्ति जीवितम। आगे है धनंजय, इनका समय है दसवीं शती और इनके ग्रंथ का नाम है दशरूपक। फिर है महिम भट्ट, इनका समय है ग्यारहवीं शती और इनके ग्रंथ का नाम है व्यक्ति विवेक। आगे हैं भोजराज, इनका समय है ग्यारहवीं शती और इनके जो प्रमुख ग्रंथ हैं वे हैं सरस्वती कंठाभरण, फिर है श्रृंगार प्रकाश। भोजराज के दो ग्रंथ हैं, सरस्वती कंठाभरण और श्रृंगार प्रकाश, और इनका समय ग्यारहवीं शती है। फिर हैं क्षेमेंद्र, इनका समय है ग्यारहवीं शती, कवि कंठाभरण इनका प्रमुख ग्रंथ है। फिर है मम्मट, इनका समय ग्यारहवीं शती है और जो काव्य प्रकाश है ये इनका प्रमुख ग्रंथ माना जाता है।
आगे है यहाँ पर रुय्यक, इनका समय है बारहवीं शती और अलंकार सर्वस्व इनका प्रमुख ग्रंथ है। फिर है शोभाकर मित्र, इनका समय है बारहवीं शती और अलंकार रत्नाकर इनका प्रमुख ग्रंथ है। फिर है वाग्भट प्रथम, इनका समय है बारहवीं शती और वाग्भट अलंकार ये इनका प्रमुख ग्रंथ है। फिर है हेमचंद्र, इंपॉर्टेंट है ये वाला ध्यान रखना, हेमचंद्र का समय है बारहवीं शती और काव्यानुशासन इनका ग्रंथ होगा। आगे है रामचंद्र गुणचंद्र, इनका समय माना जाता है बारहवीं शती और नाट्य दर्पण इनका प्रमुख ग्रंथ है। फिर होंगे शारदा तनय, इनका समय है तेरहवीं शती और भाप प्रकाशन इनका ग्रंथ होगा। फिर है जयदेव, इनका समय है तेरहवीं शती और चंद्रालोक इनका प्रमुख ग्रंथ है, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। आगे हैं विश्वनाथ, इनका समय है चौदहवीं शती और साहित्य दर्पण इनका प्रमुख ग्रंथ है, इंपॉर्टेंट हो गए ये भी। फिर है विद्याधर, इनका समय है चौदहवीं शती और एकावली इनकी रचना है। आगे हैं विद्यानाथ, इनका समय चौदहवीं शती है और नाट्य दर्पण इनका ग्रंथ होगा। फिर है भानुदत्त, इनका समय है चौदहवीं शती और रसमंजरी और रसतरंगिणी ये दोनों ही इनकी रचनाएं होंगी, ये भी इंपॉर्टेंट कवि हैं। आगे है रूप गोस्वामी, इनका समय सोलहवीं शती होगा। उज्ज्वल नीलमणि नामक इनका प्रमुख ग्रंथ होगा, इंपॉर्टेंट है ये भी। फिर है शेखर केशव मिश्र, इनका समय सोलहवीं शती होगा। प्रताप रुद्र यशोभूषण इनका ग्रंथ होगा। आगे है अप्पय दीक्षित, सोलहवीं शती इनका समय है। वृत्ति वार्तिक इनका ग्रंथ होगा। फिर है पंडित राज जगन्नाथ, इनका समय है सतारहवीं शती और रस गंगाधर इनका प्रमुख ग्रंथ है, ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे है विश्वेश्वर पंडित, इनका समय है अठारहवीं शती, अलंकार कौस्तुभ इनकी रचना होगी। आगे देख लेते हैं, ये हमने देख लिया। फिर है आगे, यहाँ पर धीरे धीरे वीडियो को स्क्रॉल करूँगा, अगर आपको कोई इंपॉर्टेंट लगता है तो उसे भी आप देख सकते हो। मैं अपनी तरफ से जो जो इंपॉर्टेंट मुझे लगता है वो आपको बता दूंगा। आगे है यहाँ पर ग्रंथ नाट्यशास्त्र, जो नाट्यशास्त्र ग्रंथ है ये किसका होगा, तो ये भरतमुनि का ग्रंथ होगा और स्वयं भरतमुनि ने इसे पंचम वेद कहा था। ये प्रश्न बनता है हिंदी साहित्य में, यहाँ पर इंपॉर्टेंट होगा ये। भरतमुनि ने नाट्यशास्त्र को क्या कहा था, तो ये कहा था पंचम वेद, ठीक है ना। ये भी बन सकता है कि जो नाट्यशास्त्र में कुल कितने अध्याय हैं, इसमें कुल अध्यायों की संख्या होगी छत्तीस, ठीक है। लगभग पाँच हजार श्लोक इसमें संकलित किए गए हैं। आगे है काव्य हेतु, किस आचार्य ने किसे काव्य हेतु माना है उसे हम देख लेते हैं। जो भामह थे इन्होंने प्रतिभा को काव्य हेतु माना था। फिर जो दंडी है इन्होंने प्रतिभा, शास्त्र ज्ञान, अभ्यास इन तीनों को काव्य हेतु माना है। और जो रुद्रट और कुंतक है इन्होंने शक्ति, व्युत्पत्ति और अभ्यास इसे काव्य हेतु माना है। फिर होंगे बामन, इन्होंने लोक या लोक व्यवहार, विद्या और प्रकीर्ण को काव्य हेतु माना है।
फिर होंगे जयदेव, इन्होंने मूल प्रतिभा को माना है। इसके अंतर्गत किस किस को माना है? व्युत्पत्ति को, व्युत्पत्ति हो जाएगा। फिर अभ्यास सहायक, इन्हें इन्होंने काव्य हेतु माना है। फिर ममट हो जाएंगे, ममट ने शक्ति, निपुणता और अभ्यास, इन्हें काव्य हेतु माना है। फिर होंगे khem chand, इन्होंने सिर्फ प्रतिभा को काव्य हेतु माना है। और फिर जगन्नाथ है, इन्होंने भी केवल प्रतिभा हो, प्रतिभा को ही काव्य हेतु माना है। ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। आगे विभिन्न आचार्यों द्वारा प्रतिष्ठित रस कौन कौन से होंगे? तो यहाँ पर जो सबसे पहले रस श्रृंगार रस है, इसे भरतमुनि द्वारा प्रतिपादित किया था और इसका स्थायी भाव क्या था? रति। फिर जो हास्य रस है, इसका स्थायी भाव होगा हास और इसे भरतमुनि द्वारा ही प्रतिष्ठित किया गया था। फिर होंगे रौद्र रस, इसका जो स्थायी भाव होगा क्रोध। फिर है करुण रस, इसका स्थायी भाव होगा शोक। फिर है वीर रस, इसका स्थायी भाव होगा उत्साह। फिर होगा अद्भुत रस, इसका स्थायी भाव क्या होगा? विस्मय। फिर है बीभत्स रस, इसका स्थायी भाव होगा जुगुप्सा। फिर होगा भयानक रस, इसका स्थायी भाव होगा भय। इसके पश्चात जो शांत रस है, इसे उद्भट के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। फिर जो प्रयाण है, प्रयाण रस, इसको किया था रुद्रट के द्वारा प्रतिपादित। फिर वात्सल्य रस है, इसे किया था विश्वनाथ के द्वारा प्रतिपादित। फिर भक्ति रस है, इसे रूप गोस्वामी के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो एक बार हम इन्हें फिर से देख लेते हैं। जो शांत रस है, इसका स्थायी भाव होगा निर्वेद, पूछा जाता है ये वाला प्रश्न। फिर जो प्रयाण रस है, इसका जो स्थायी भाव होगा तो ये स्नेह होगा। फिर जो वात्सल्य रस है, इसका स्थायी भाव होगा वात्सलता, वत्सलता इसका स्थायी भाव, वात्सल्य का स्थायी भाव हो जाएगा। फिर है भक्ति रस, इसका स्थायी भाव क्या होगा? ईश्वर विषयक रति, ये भक्ति रस का स्थायी भाव हो जाएगा। तो यहाँ पर आपने ध्यान रखना है, एक तो शांत रस है, इसे उद्भट के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। फिर प्रयाण रस है, इसे रुद्रट के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। वात्सल्य रस है, इसे विश्वनाथ के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। और जो रूप गोस्वामी है, इसे भक्ति, जो रूप गोस्वामी है, इन्होंने भक्ति रस को प्रतिपादित किया था। आगे है अलंकारों की संख्या किस आचार्य ने कितनी मानी है? तो जो भरतमुनि है, इन्होंने नाट्यशास्त्र में अलंकारों की संख्या मानी है चार, और जो वेद व्यास हैं, इन्होंने अलंकारों की संख्या मानी है सोलह, और जो भामह है, इन्होंने अलंकार की संख्या मानी है उनतालीस, और जो दंडी है, इन्होंने अलंकारों की संख्या मानी है पैंतीस, फिर उद्भट है, इन्होंने अलंकारों की संख्या मानी है चालीस।
और जो बामन है इन्होंने अलंकारों की संख्या मानी है तैंतीस। रुद्रट है इन्होंने मानी है बावन। कुंतक इन्होंने तेरह मानी है। और जो भोजराज है इन्होंने मानी है बहत्तर। और जो ममट है इन्होंने मानी है सतासठ। और जो जयदेव हैं इन्होंने मानी है एक सौ। फिर है विश्वनाथ, इन्होंने मानी है एटी एट। फिर होंगे अप्पय दीक्षित, इन्होंने मानी है एक सौ चौबीस। और फिर जगन्नाथ हैं, इन्होंने मानी है एक सौ इक्यासठ। सबसे ज़्यादा जगन्नाथ ने रस अलंकारों की संख्या मानी है एक सौ इकसठ। आगे है किस आचार्य ने गुणों की संख्या कितनी मानी है? तो भरत मुनि है, इन्होंने गुणों की संख्या मानी है दस। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है ये वाला। फिर भामह है, इन्होंने गुणों की संख्या मानी है तीन। फिर दंडी होंगे, दंडी ने मानी है दस। फिर बामन है, इन्होंने मानी है बीस। फिर होंगे आनंद वर्धन, इन्होंने मानी है तीन। फिर हैं भोजराज, इन्होंने मानी है चौबीस। फिर होंगे ममट, इन्होंने मानी है तीन। फिर हैं वेदव्यास, इन्होंने मानी है उन्नीस। फिर हैं विश्वनाथ, इन्होंने मानी है तीन। फिर हैं जगन्नाथ, इन्होंने मानी है तीन। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है कि जो गुण हैं वो कौन-कौन से हैं। तो देख लेते हैं गुणों को। भरतमुनि के अनुसार गुणों की संख्या कितनी है? दस है। कौन-कौन से हैं भरतमुनि के अनुसार? माधुर्य, ओज, प्रसाद। मुख्यतः जो आजकल हम बात करें वो तीन ये होंगे, माधुर्य, ओज और प्रसाद, ये मुख्य गुण हैं। बाकी जो भरतमुनि ने आगे कौन-कौन से माने वो देख लेते हैं। माधुर्य पहला होगा, ओज दूसरा, प्रसाद तीसरा, श्लेष चौथा, समता पांचवा, सुकुमारता छठा, अर्थव्याप्ति सातवां, उदारता आठवां, क्रांति नौवां और समाधि दसवां। फिर से एक बार बता देता हूँ, भरतमुनि ने माने हैं माधुर्य, ओज, प्रसाद, श्लेष, समता, सुकुमारता, अर्थव्याप्ति, उदारता, क्रांति और समाधि। ये भरतमुनि के दस गुण माने गए हैं। आगे आगे है पाश्चात्य काव्यशास्त्र। यहाँ पर जो मैं सभी के बारे में नहीं करवाऊंगा, अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगी तो आप व्हाट्सएप कर लेना मुझे या टेलीग्राम कर देना, वहाँ पर मैं आपको ये पीडीएफ प्रदान कर दूंगा। जो मुख्य मुख्य होंगे उनके बारे में यहाँ पर बता देता हूँ मैं आपको। जो प्लेटो है ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र के प्रमुख प्रचारकों में से एक है। इनका जन्म कई बार पूछा जाता है, इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ है यूनान में, ठीक है ना। इनका समय पूछा जाता है कई बार, इनका समय क्या है? तो इनका समय होगा चार सौ सत्ताईस से लेकर तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्वक। इनकी जो प्रमुख रचना है उन्हें देख लेते हैं। रिपब्लिक इनकी प्रमुख ग्रंथ है, Ion, Phaedo, Freedom, Phaedrus, Laws, Statesman.
ये इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं, बाकी आप पढ़ लेना। फिर अरस्तु होंगे, इनका समय है तीन सौ चौरासी से लेकर तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व तक। पेरीपोइटिकस इनकी जो प्रमुख रचना है। फिर रिटोरिक और पॉलिटिक्स, ये तीन इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। जो होरेस है, इनकी जो रचना है प्रसिद्ध आर्स पोइटिका, ये इनकी प्रमुख रचना है। फिर लोंजाइनस है, इनकी जो प्रमुख रचना है पेरी इप्सुस या ऑन the Sublime, ये इनकी प्रमुख रचना हो जाएगी। आगे देख लेते हैं जो प्रमुख पाश्चात्य काव्यशास्त्र होंगे उनके देख लेते हैं, बाकी आप खुद भी पढ़ सकते हो इसे। विलियम वर्ड्सवर्थ हैं, इनका समय सतारह सौ सत्तर है और लिरिकल बैलेड्स द प्रिल्यूड, ये दोनों ही इनकी रचनाएं होंगी। फिर है कॉलरिज, इनका समय है सतारह सौ बहत्तर और इनकी जो प्रमुख रचना है उन्हें देख लेते हैं। बायोग्राफिया लिटरेरिया इनकी प्रमुख रचना है, बाकी इनकी रचनाएं आप पढ़ लेना। फिर है पीवी शैली, इनका समय है सतारह सौ बानवे और इनकी जो प्रमुख रचना है ये है अ डिफेंस ऑफ पोइट्री, ये भी पूछे जा सकते हैं कभी। आगे देख लेते हैं, आगे है कार्ल मार्क्स, इनकी जो इतनी रचनाएं नहीं पूछी जाती है, इनका नाम ही बहुत प्रसिद्ध है। फिर एक बार यहाँ पर जो सिगमंड फ्रायड है इसे भी देख लेना, पूछा जाता है कि जो सिगमंड फ्रायड का संबंध किससे है, मनोविश्लेषणवाद से है। इनका समय है यहाँ पर अठारह सौ छप्पन। क्रोचे, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, क्रोचे का समय कब का है, अठारह सौ छियासठ का है। एस्थेटिक और लॉजिक ये दोनों ही इनकी रचना है। एजरा पाउंड से भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है, खासकर नेट में एजरा पाउंड को लिया जाता है। अठारह सौ पचासी इनका जन्म है और मेक इट न्यू इनकी प्रमुख रचना है। फिर आएंगे टी एस इलियट, महत्वपूर्ण है ये, इनका समय है अठारह सौ अट्ठासी और इनकी जो प्रमुख रचना है वे इस प्रकार से होंगी। Selected essays, essays ancient and modern, poetry and drama, on poetry and poetics, the sacred wood, the wasteland, ये इनकी प्रमुख रचना है the wasteland, the use of poetry and use of criticism, ये इनकी प्रमुख रचना है, देख लेना ध्यान से इसे। इसके पश्चात जो प्रमुख रचनाकार हैं वे हैं आई ए रिचर्ड्स। इनका समय कब का है, तो इनका समय हो जाएगा अठारह सौ तिरानवे का। और इनकी जो प्रमुख रचना है उन्हें देख लेते हैं। The foundation of aesthetic, the meaning of meaning प्रमुख रचना है ये वाली, principle of literary criticism, poetries and sciences, प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म ये भी महत्वपूर्ण हो जाएगी। फिलोसफी ऑफ रिटोरिक ये भी इनकी प्रमुख रचना है। आगे है ज्यों पाल सात्र, ये भी प्रमुख है, इनका समय है 1905। एक बार इनकी रचना भी देख लेना आप कौन कौन सी होगी। ये ज़्यादा डिस्क्राइब इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, फिर आपको देखने में दिक्कत आ जाएगी, ठीक है ना। जॉक देरीदा को भी एक बार आप देख लेना, ठीक है। यह यहाँ पर प्रमुख पाश्चात्यिक विचारक और उनका जन्म स्थान, तो यहाँ से भी प्रश्न बनता है, तो इसको भी ध्यान से देखिएगा। तो जो प्लेटो है इनका जन्म कहाँ हुआ था? यूनान के एथेंस में। जो एथेंस है यहाँ पर प्लेटो का जन्म हुआ है। फिर होंगे अरस्तु, इनका जन्म हुआ है मकदूनिया में। फिर है लोंजाइनस, इनका जन्म यूनान में हुआ है। वर्ड्सवर्थ है, इनका जन्म हुआ है इंग्लैंड में। फिर है कॉलरिज, इनका जन्म हुआ है इंग्लैंड में। क्रोचे, इनका जन्म इटली में हुआ है। टी एस इलियट, इनका जन्म हुआ है अमेरिका में। फिर है आई ए रिचर्ड्स, इनका जन्म हुआ है यूके में या यूनाइटेड किंगडम में। फिर होंगे प्रमुख सिद्धांत और उनके सिद्धांतकार, तो यहाँ से भी प्रश्न बनता है, आपने पीछे प्रश्न पत्र में देखा होगा ये। अनुकरण सिद्धांत किसका था? प्लेटो का। फिर है विरेचन सिद्धांत और त्रासी सिद्धांत, ये दोनों ही अरस्तु के सिद्धांत होंगे। फिर है उदात्त सिद्धांत या औदात्यवाद, लोंजाइनस के सिद्धांत होंगे। फिर है द्वंद्ववाद, ये हीगल का संबंध होगा। फिर है स्वच्छंदतावाद, इसके साथ वर्ड्सवर्थ का संबंध होगा। फिर है कल्पना सिद्धांत, इंपॉर्टेंट है ये, तो ये कॉलरिज का सिद्धांत हो जाएगा। अस्तित्ववाद से संबंध किसका है? सोरेन किर्केगार्ड का, इंपॉर्टेंट है ये। फिर होंगे द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, कार्ल मार्क्स का। फिर है प्रतीकवाद, तो यहाँ पर देखिए ये प्रश्न तो अभी पीछे जो मैंने आपको वीडियो करवाई थी उसमें ये प्रश्न पूछा हुआ था। जिन मोरेआस और बादलेर और मेलार में इन तीनों का संबंध प्रतीकवाद से है। फिर है प्राकृतवाद, एमिल जोला प्राकृतवाद से संबंधित हैं। फिर होंगे मनोविश्लेषणवाद, ये फ्राइड का वाद है। फिर है अभिव्यंजनावाद, क्रोचे का वाद है ये। फिर है महान यथार्थवाद, जॉर्ज लुकाज का वाद है ये। फिर है आगे बिंबवाद, ये टी ई ह्यूम और एजरा पाउंड से संबंधित है बिंबवाद। आगे है निर्व्यक्तिकतावाद, तो ये इलियट का होगा। फिर है वस्तुनिष्ठ समीकरण, इलियट का होगा। परंपरा सिद्धांत इलियट का होगा। उपन्यास का अंत किसने कहा था? इलियट ने कहा था उपन्यास का अंत हो गया है। सबसे महत्वपूर्ण है निर्व्यक्तिकता का वाद। कौन सा निर्व्यक्तिकता का जो वाद दिया था ये इलियट का सबसे महत्वपूर्ण और प्रश्न पेपर में पूछा जा सकता है। आगे है संप्रेषण सिद्धांत किसने दिया था? आई ए रिचर्ड ने। मूल्य सिद्धांत किसने दिया था? आई ए रिचर्ड ने। और अर्थमीमांसा सिद्धांत आई ए रिचर्ड ने दिया था।
आगे है यथार्थवाद किसका है? कार्वे का है। अंतश्चेतनावादी यथार्थवाद किसका है? डी एच लॉरेंस का होगा। कुत्सित यथार्थवाद किसका है? फ्लावर्ट का होगा ये। आगे है अति यथार्थवाद किसने दिया था? आंद्रे प्रेते और हर्बर्ट रीड के द्वारा। आगे है नव्य शास्त्रवाद, ये बेन जॉनसन के द्वारा दिया गया है। संरचनावाद प्रोफेसर फर्दिनांद डी ससियो इनके द्वारा दिया गया था। फिर है उत्तर संरचनावाद जॉक देरिदा के द्वारा दिया गया था। विखंडनवाद अत्यधिक पूछा जाता है, विखंडनवाद किसने दिया था? जॉक देरिदा ने। फिर होंगे अजनबीपन स्केलोबस्की का होगा। विडंबना और विसंगति अंतर्विरोध क्लिंथ ब्रुक्स का होगा। फिर होगा विरोधाभास, ये होगा आपका रॉबर्ट पेन बारेन का। फिर है साहित्य का समाजशास्त्र हिपोलिट तेन का। फिर है विचारधारा का अंत डैनियल बेल का होगा ये। फिर है लेखक की मृत्यु किसने कहा था? रोला बर्थ का। फिर है लेखक का अंत लाइन ट्रीलिंग का। फिर है परंपरागत शैलियों की मरती हुई विधाएं, ये किसने कहा था? एडमंड विल्सन ने। इसके पश्चात है जो मनोविज्ञान के प्रमुख विचारक या कवि रहे हैं या आचार्य रहे हैं वे कौन से होंगे? Sigmund Freud, Alfred Adler, Carl Gustav Jung, doctor Havelock Ellis, ये होंगे मनोवैज्ञानिक कवि। आगे देख लेते हैं प्रमुख अस्तित्ववादी कौन कौन से हैं, तो इनमें है Soren Kierkegaard, Martin Heidegger, Karl Jaspers, फिर है काफका, फ्रांच, फिर है जियो पॉल सार्त्र। ये प्रमुख रचनाकार अस्तित्ववाद से संबंध रखते थे। आगे है प्लेटो के महत्वपूर्ण कथन, तो इसमें देख लेते हैं कौन कौन सा कथन है। कोई भी कवि जब तक बोध शक्ति को धारण नहीं करता तब तक काव्य के देववाणी तुल्य उपहार का अधिकारी नहीं होता है। क्या कथन है? कोई भी कवि जब तक बोध शक्ति को धारण नहीं करता तब तक काव्य की देववाणी तुल्य उपहार का अधिकारी नहीं होता है। प्लेटो का कथन है। फिर है गुलामी मृत्यु से भी भयावह है, किसने कहा था?
तो दोस्तों ये थे भारतीय पाश्चात्य काव्यशास्त्र और पाश्चात्य काव्यशास्त्र के महत्वपूर्ण टॉपिक्स जिन्हें मैंने आज आपके साथ डिस्कस कर लिया है और मुझे पूर्ण आशा है कि आपको ये समझ भी आए होंगे।
प्लेटो ने।
तो उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए लाभदायक होगा और भविष्य में भी आपको ये लाभ प्रदान करेगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर हमारी वीडियो का समापन हो जाता है और जो कल आपका एग्ज़ाम है बिल्कुल शांति से और आराम से पेपर दीजिएगा। आपको Exam Vivechna परिवार की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो अब वीडियो को समाप्त कर लेते हैं। धन्यवाद।